आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें बोला गया है कि एक लॉन्ग वायर है इस तरीके से जिसमें करंट आई फ्लो कर रहा है, जैसा कि हमारे डायग्राम में दिखाया गया, इसे बेंड किया गया एक सर्कल के फॉर्म में, ठीक है। तो बोला जा रहा है कि नेट Magnetic Field जो सेंटर ओ पे होगा ऑफ द सर्कुलर लूप वो क्या होगा, ठीक है। ओ पे जो नेट Magnetic Field होगा वो क्या होगा, ये क्वेश्चन में हमसे पूछा गया। तो देखिए ये जो ओ पे है यहाँ पे दो तरह के हमारे पास यहाँ पे ज्योमेट्री है जिसके कारण यहाँ पे क्या होगा, Magnetic Field होगा। एक ये स्ट्रेट वायर के कारण होगा, ठीक है। इस वायर को आप एक स्ट्रेट वायर अज्यूम कर सकते हो क्योंकि यहाँ से भी करंट का डायरेक्शन दोनों में सेम है, तो स्ट्रेट वायर होगा जिसमें करंट आई फ्लो कर रहा है इस डायरेक्शन में, उसके कारण एक Magnetic Field होगा। और यहाँ एक सर्कुलर वायर है जिसके कारण यहाँ पे Magnetic Field होगा, ठीक है। तो Magnetic Field जो नेट होगा वो हम क्या लिख सकते हैं, magnetic field due to straight wire plus magnetic field due to circular wire, ठीक है। इन दोनों के कारण जो Magnetic Field होगा वो नेट Magnetic Field होगा। तो सबसे पहले सर्कुलर वायर के कारण देख लेते हैं। सपोज करो इस तरीके से हमारे पास सर्कुलर वायर दे रखा है, इसमें करंट आई फ्लो कर रहा है, इसके सेंटर पे Magnetic Field पूछा गया, ठीक है। तो इसके सेंटर पे जो Magnetic Field होगा बी सर्कुलर वो कितना होता है, ये देखो पूरा एक सर्कल फॉर्म कर रहा है, इस तरीके से करंट फ्लो हो रहा है तो पूरा सर्कल फॉर्म कर रहा है, तो ये होता है mu naught upon four pi into I upon R into ये एंगल कितना सबटेंड कर रहा है सेंटर पे, तो ये पूरा टू पाई एंगल सबटेंड कर रहा है, तो ये हो जाएगा mu naught I upon two R, ठीक है। ये हो जाएगा B circular, that is equation number one. और एक दूसरा क्या है, एक इस तरीके का स्ट्रेट वायर है हमारे पास और उसके कारण यहाँ से कोई एक पॉइंट, इस पॉइंट पे हमें Magnetic Field लिखना है जो सेंटर है, और यहाँ से इसकी जो डिस्टेंस है वो कितनी है, आर डिस्टेंस दे रखी है, ठीक है। और ये इनफाइनाइट लेंथ का वायर है, लॉन्ग वायर दे रखा है, दैट मीन्स क्या होगा कि ये वाली जो एंगल फॉर्म होगी, ठीक है, वो सपोज करो ये थीटा वन एंगल कहलाता है और ये एंगल अगर थीटा टू फॉर्म होता तो यहाँ पे जो Magnetic Field लिखा जाता है स्ट्रेट वायर के कारण वो क्या लिखा जाता है, mu naught upon four pi into I, इसमें करंट कितना फ्लो कर रहा है आई, और upon D into sine theta one plus sine theta two. लेकिन ये थीटा वन और थीटा टू लॉन्ग वायर के लिए क्या हो जाएगा, 90 डिग्री के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो साइन 90 तो ये टू बन जाएगा, तो बी जो स्ट्रेट वायर का होगा वो कितना हो जाएगा, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो mu naught upon two pi I upon D के बराबर हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, डायरेक्शन हमें देखना है। तो यहाँ पे देखो, अगर आप राइट हैंड थंब रूल से चेक करोगे तो यहाँ पे जो डायरेक्शन होगा वो क्या होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में आपको दिखेगा आता हुआ Magnetic Field का। तो अपवर्ड डायरेक्शन को हम लोग कैसे शो करते हैं, अपवर्ड डायरेक्शन को इस तरीके से पॉइंट वाइज शो करते हैं। यहाँ भी आप देखोगे, यहाँ भी राइट हैंड थंब रूल लगाओगे तो यहाँ भी अपवर्ड डायरेक्शन में आपको Magnetic Field दिखेगा। ठीक है, तो दोनों पॉइंट पे अपवर्ड डायरेक्शन मतलब सेम डायरेक्शन पे है, तो दोनों क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो बी नेट अगर हम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, mu naught I upon two R plus mu naught upon two pi into I upon, और ये डी क्या होता है एक्चुअली में, डी यहाँ पे देखिए हमने डी के फॉर्म में लिख दिया, तो डी ये डिस्टेंस होता है। ठीक है, तो यहाँ पे डी की जगह पे क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा। तो ये आ जाएगा mu naught upon two pi I upon R आ जाएगा। ठीक है, ये डी यहाँ पे सिंस यहाँ पे डी इक्वल्स टू क्या है, आर है। ठीक है, तो ये आ जाएगा स्ट्रेट वायर के कारण, तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना इससे, तो ये आई अपॉन आर आ जाएगा। और नेट Magnetic Field यहाँ पे अपवर्ड डायरेक्शन में ही आएगा, तो बी नेट क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पे, देखो mu naught upon I upon two R तो कॉमन निकल जाएगा, और यहाँ क्या बचेगा, one plus one by pi. ठीक है, तो देखो आंसर कौन सा होगा, म्यू नॉट आई, और अगर पाई भी यहाँ से कॉमन निकालने के लिए क्वेश्चन बोला गया है तो म्यू नॉट आई अपॉन यहाँ टू पाई आर लिखोगे तो ये आ जाएगा पाई प्लस वन। ठीक है, अपवर्ड डायरेक्शन, ये नेट Magnetic Field आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा, one plus pi, that means option number third match कर रहा है, और ये हमारा करेक्ट आंसर भी होगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी, सॉल्यूशन भी क्लियर हो गया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।